Hi everyone, welcome back to me and mommy. This is me Shaili. And अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा बड़ा होकर सारी हेल्दी चीज़ें खाए, सारी सब्जियां, फ्रूट्स, ये सब कुछ बहुत अच्छे से खाए, तो आज का वीडियो आपके बहुत काम का हो सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आप बच्चे का सॉलिड स्टार्ट करें तब आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और लेटर ऑन जब वो टॉडलर स्टेज में होते हैं तो क्या क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी चाहिए ताकि जो बच्चे का इंटरेस्ट है वो healthy food में, वेजिटेबल्स में, इन सब में ज़्यादा हो। तो वीडियो आपको पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिए। इसके अलावा नीचे वाला लाल बटन दबा के चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए ताकि हमको पता लगे कि हमारे वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हैं और हेल्पफुल हो रहे हैं आपके लिए। इसके अलावा आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। तो फटाफट से हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ और, इस वीडियो में मैं जितनी भी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी वो सारी वही बातें हैं जो पिछले ढाई साल से मैं Darsh के साथ फॉलो कर रही हूँ। बेसिकली you can say कि पिछले ढाई साल में जितना मैंने Darsh के साथ मेहनत करी है, उसके खाने को लेकर जितना सब मैंने पढ़ा है इंटरनेट पे, बुक्स में, उन्हीं सब का बेसिकली एक सार मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज की वीडियो में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बिल्कुल जब आप बच्चे का जो सॉलिड है उसकी journey आपको स्टार्ट करनी है। तो देखिए, आपको जनरली सिक्स मंथ तक बच्चा रेडी हो जाता है, सिक्स मंथ तक या उससे पहले भी कभी-कभी बच्चा रेडी हो जाता है सॉलिड के लिए। उसके लिए आप अपने जो पीडियाट्रिशियन है उसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको पीडियाट्रिशियन से कब चेक करना है उसके बेसिकली कुछ साइंस होते हैं जिसके बारे में मैंने एक अलग वीडियो में बात की थी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आप अपने बच्चे में कुछ ऐसे साइन ऑब्जर्व करते हैं जैसे बच्चे का नेक कंट्रोल होना स्टार्ट हो गया है, बच्चा जब कुछ खाते हैं तो आपको काफ़ी ध्यान से देखता है, आप अगर उसके मुंह की तरफ कुछ बढ़ाते हैं तो बच्चा उसमें इंटरेस्ट दिखाता है, तो बेसिकली ऐसे कुछ साइंस हैं जिनसे आपको पता लगता है कि बच्चा सॉलिड के लिए रेडी है। तो उसके बाद ही आप सॉलिड स्टार्ट कीजिए। सॉलिड स्टार्ट करना कोई एज स्पेसिफिक journey नहीं है, मिनिमम सिक्स मंथ होता है, बट कभी-कभी जैसे हमारे केस में Darsh को डॉक्टर ने लाइक फाइव पॉइंट फाइव मंथ्स का तब वो था, तभी उसको सॉलिड स्टार्ट करने के लिए बोल दिया था। नाउ आपका बेबी रेडी हो गया है सॉलिड के लिए, अब आप उसको उसका पहला फूड देने वाले हैं। तो आप सबसे जो मोस्ट कॉमन चीज़ है बच्चे के फर्स्ट फूड में, वो सब लोग बोलते हैं कि बच्चे को दाल का पानी और चावल का पानी दो, बट I would suggest कि वो आप बिल्कुल भी मत दो, क्योंकि आप बच्चे को एक साल तक कोई भी शुगर या सॉल्ट नहीं दे सकते हैं और ये दोनों ही फूड हैं, ये बिल्कुल टेस्टलेस होते हैं। अगर आप, आप खुद इनको टेस्ट करेंगे तो आप नहीं खा पाएंगे, तो आप बच्चे को क्यों दे के उसका मुंह का टेस्ट ख़राब करना चाहते हैं। तो आपको बच्चे की जो सॉलिड की journey है वो दाल के पानी या राइस के पानी से स्टार्ट नहीं करनी चाहिए मेरे हिसाब से। तो अगर आप ये भी सोच रहे हैं कि ऐसा क्यों कि क्यों नहीं करनी चाहिए एंड फिर क्या खिलाएं बच्चे को एज अ फर्स्ट फूड, तो देखिए बच्चा पिछले छः महीने से ब्रेस्ट फीड या फार्मूला फीड लेता हुआ आ रहा है और अगर आप उन दोनों दूध को टेस्ट करेंगे तो उनमें एक नेचुरल स्वीटनेस होती है, वो दूध बिल्कुल ब्लांट या फीके नहीं होते हैं।
तो इस वजह से बच्चे के मुंह में ऑलरेडी एक टेस्ट डेवलप हो चुका है और अब आप उसको उस टेस्ट से बिल्कुल गंदा सा खाना या उस टेस्ट के कंपैरिजन में काफ़ी फीका खाना देने वाले हैं तो बच्चा उसको पसंद नहीं करेगा। तो आपका जो बेसिक और जो फर्स्ट स्टेप है वो ही गलत हो गया। और क्या स्टार्ट करना चाहिए उसमें I would suggest कि आप बच्चे को एज अप्रोप्रिएट जो भी फ्रूट्स हैं या जो वेजिटेबल हैं उनकी प्यूरी के साथ आप उसको स्टार्ट कीजिए। सबसे देखो अच्छा रहता है पटैटो से आप स्टार्ट कर सकते हैं, कैरेट से आप स्टार्ट कर सकते हैं, बनाना से आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो बच्चे को लिए बहुत हेल्दी भी रहती हैं, उनमें अपने आप में एक टेस्ट होता है और जब आप बच्चे को प्यूरी फॉर्म में वो देते हैं तो बच्चे को काफ़ी पसंद आती है। अगर आपको आप लाइक बेसिकली डाइट चार्ट चाहिए तो डाइट चार्ट के ऊपर भी मैंने काफ़ी वीडियोस किए हुए हैं, वो सब की जो Playlist है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड जब भी आप बच्चे को ये वेजिटेबल या फ्रूट प्यूरी से स्टार्ट करते हैं सॉलिड की जर्नी या इनिशियल डेज में उसको ये फ्रिक्वेंटली देते हैं तो उससे आपको दो फ़ायदे होते हैं। एक तो वो बच्चे का जो मुंह का जो टेस्ट है उसको ख़राब नहीं करते हैं, बच्चे को एक उनमें, क्योंकि सब मोस्टली जितने भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल हैं हर किसी में एक टेस्ट होता है, बच्चे को उसका जो टेस्ट है वो पसंद आता है। एंड इसके अलावा क्योंकि अब बच्चे को उसका टेस्ट पसंद आ गया है तो लॉन्ग रन में बच्चा उन सब चीज़ों को ईजिली खा लेगा। नाउ बच्चे का आपको सॉलिड स्टार्ट आपने कर दिया है, ये भी पता लग गया कि आपको किस तरीके के खाने से स्टार्ट करना चाहिए। बट अब आपको एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी है कि आप बच्चे को डेली डेली सेम आइटम मत खिलाइए। तो उसको मैं आपको एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करती हूँ कि ऐसा क्यों। आ, देखो जितने भी बच्चे आपने picky eaters देखे होंगे तो उन सब में आपने एक चीज़ ज़रूर देखी होगी कि वो कोई ना कोई ऐसी चीज़ ज़रूर खाते हैं जो बहुत ही लाइट होती है, जैसे खिचड़ी, दलिया, ओट्स, कोई भी ऐसी चीज़। हर जो picky eater बच्चा होता है वो एक ना एक ऐसी चीज़ ज़रूर खाता है। उसका रीज़न ये होता है कि उसके जो अर्ली जो सॉलिड वाले डेज थे उसमें उसने वो पर्टिकुलर चीज़ बहुत ज़्यादा खाई होगी और बच्चा क्या होता है उस पर्टिकुलर चीज़ के लिए अपना टेस्ट ज़्यादा डेवलप करता है, उसको वो ज़्यादा पसंद आती है। तो इसलिए आप बच्चे को डेली डेली सेम चीज़ मत खिलाइए। जब भी आप बच्चे को कोई नया फूड इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसको ज़रूर तीन दिन तक खिलाइए, बिकॉज उसमें आपको ये पता लग जाएगा कि बच्चे को उससे कोई एलर्जी तो नहीं है। But when you are unsure कि हाँ ठीक है, अब बच्चे को ये फूड के साथ बच्चा इज़ कंफर्टेबल, उसको कोई भी एलर्जी या कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, उसके बाद अब तीन दिन बाद जैसे आपने नए फूड के साथ बच्चा कंफर्टेबल हो गया, आप उसे कुछ और नई चीज़ें खिलाइए। और अगर बच्चा ऑलमोस्ट जितने भी फूड आप बच्चे को खिला रहे हैं वो सब कुछ के साथ कंफर्टेबल हो चुका है तो आप ट्राई कीजिए कि बच्चे को हर मील में कुछ नया टेस्ट दीजिए। नाउ ये तो हो गई बच्चे की इनिशियल डेज की बात जिसमें कि बच्चे की सॉलिड की जर्नी स्टार्ट हो गई है, बच्चा कंफर्टेबल भी हो गया है। अब इसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे ख्याल रखनी होती हैं बच्चे के टॉडलर ईयर्स तक। तो उसमें सबसे पहले ये होता है कि जब भी आप बच्चे को खाना दें तो आप ट्राई कीजिए कि आप एक सिंगल मील में मैक्सिमम न्यूट्रिएंट्स ऐड करें। उसका रीज़न ये है क्योंकि बच्चे जो हैं वो बहुत कम खाना खाते हैं और एक साल से पहले तो बहुत ही ज़्यादा कम खाते हैं। तो जितने ज़्यादा न्यूट्रिएंट उनके सिंगल मील में आप उनको दे सकते हैं उससे आपको ये फ़ायदा रहेगा कि आपको उनकी जो ओवरऑल जो डेवलपमेंट है उसमें काफ़ी हेल्प मिलेगा। जैसे आप, मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ, आप बच्चे के लिए पॉरिज या दलिया कुछ भी बनाने वाले हैं तो दलिया में आप बनाना ऐड कर सकते हैं, दलिया को आप दूध में बनाएंगे, दलिया अपने आप में ग्रेन होता है। तो इस तरीके से इसके अलावा आप उसमें अगर बच्चा आपका नौ महीने के ऊपर है तो ड्राई फ्रूट का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो आपने एक छोटी सी मील में चार आइटम ऐड कर दिए जो कि बहुत ही हेल्दी हैं और बच्चे को उन सारे आइटम के, अगर बच्चा चार स्पून भी खाएगा तो उन सारे आइटम के न्यूट्रिएंट्स बच्चे को मिल रहे हैं। तो आपको मील प्लानिंग बहुत ध्यान से और बहुत अच्छे से करनी है। इसके अलावा हर दो से तीन महीने बाद आप जो खाना बच्चे को खिला रहे हैं उसका टेक्सचर थोड़ा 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 लाइक कोर्स करते रहिए, थोड़ा थिक करते रहिए। जैसे आपने स्टार्टिंग में बच्चे को बिल्कुल प्यूरी खिलाई like let's say nine ten month तक, और नाइन मंथ्स के बाद आप बच्चे को थोड़ा सा थिक पेस्ट बना के दे जिसमें थोड़ा सा बच्चे का मुंह में टेक्सचर भी आए। इसके अलावा जैसे बच्चा अब एक साल के बाद हो गया तो आप उसको छोटे छोटे बाइट दें, डेढ़ साल के बाद आप थोड़े थोड़े बड़े बाइट, मतलब इस तरीके से आप तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बच्चे का जो खाने का जो टेक्सचर है उसको थोड़ा चेंज करते रहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि बच्चा वही जो प्यूरी आइटम अगर वो खाता रहेगा तो बच्चे को चबाना की हैबिट नहीं पड़ेगी, उसको खाना से सटकना आता रहेगा। तो अब ज़रूर ध्यान रखिए, बच्चे के चाहे दांत आए हैं चाहे नहीं आए हैं, आप बच्चे का जो खाने का टेक्सचर है उसको चेंज करते रहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है, वो ये कि जो भी चीज़ बच्चे को पसंद आ रही है उसका बच्चे को नाम ज़रूर बताइए। इसके अलावा उसमें आपने क्या-क्या डाला था वो भी ज़रूर बताइए। उससे क्या होगा कि बच्चे को वो चीज़ पसंद आ रही थी और जो भी अपने नाम उसके साथ साथ बच्चे को बताए, उन नाम के साथ या उस फूड आइटम के साथ बच्चा जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होगा। और जब आप उसको रेगुलर बेसिस पे बच्चा हर वीक वो नाम सुनेगा तो वो उसको वो नाम याद हो जाएगा, और जब बच्चा बड़ा होगा तो बच्चा उन सब चीज़ों को खाने के लिए मना नहीं करेगा। इसके अलावा मैंने कई बार ये भी देखा है कि काफ़ी सारी जो मॉमीज़ या पेरेंट्स होते हैं वो ये एज्यूम कर लेते हैं कि बच्चों की हमको ये चीज़ पसंद नहीं है तो बच्चे को भी शायद पसंद नहीं आएगी, which can be true, but आप खुद से एज्यूम मत कीजिए। अगर आप बच्चे को कोई भी हेल्दी चीज़ खिलाना चाहते हैं तो लेट द किड डिसाइड कि उसको वो चीज़ पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है। हो सकता है कि आपने जिस तरीके से उसको दी उसको उस तरीके से पसंद नहीं आई, तो आप उसको किसी और तरीके से दीजिए। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ कि अगर लेट से मैंने Darsh को बीटरूट सैलड में देती हूँ, वो सैलड में उसको नहीं खाता है, तो मैं उसको बॉईल करके दे देती हूँ, वो बॉईल करके चाट मसाला डाल के उसको खा लेता है, या उसको चीला बना के उसको खा लेता है, या उसके पराठा बना के उसको खा लेता है। तो ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को एक चीज़ अगर एक तरीके से पसंद नहीं आई है तो वो किसी और तरीके से भी पसंद नहीं आएगी। तो एक तो आप बच्चे के लिए कुछ भी एज्यूम मत कीजिए, और अगर उसे कोई चीज़ पसंद नहीं भी आई है तो उसको किसी दूसरे तरीके से बना के दीजिए। नाउ बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि है कि आप बच्चे को जब भी खाना दें तो आप उसमें न्यूट्रिएंट तो ऐड करें ही करें, बट उसके अलावा उसमें कलर्स भी ऐड कीजिए। कलर्स आप बच्चे के लिए जो डिफरेंट डिफरेंट Vegetables हैं उनके थ्रू ऐड कर सकते हैं।
और कलर आपको हर जितने भी फूड में आप ट्राई कर सकते हैं सब में कीजिए। उससे क्या होगा कि बच्चे को स्टार्टिंग में कलरफुल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है, बट अगर आपने उसको स्टार्टिंग में कलरफुल खाना नहीं देते हैं तो बच्चे को उस खाने की आदत नहीं होती है। और जब आप आगे चल के बच्चे को वो सब वेजिटेबल्स इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं तब बच्चा रेजिस्ट करता है। तो इससे बेटर है कि आप स्टार्टिंग से ही उसको वो सारी वेजिटेबल्स, वो सारे कलर्स उसके खाने में उसको दीजिए जिनको देखकर बच्चे का खुद को भी खाने का मन करे। और जब आप बच्चे को फिंगर फूड्स दे रहे हैं तो स्टार्टिंग में आप ट्राई कीजिए कि आप फिंगर फूड्स में वेजिटेबल्स या फ्रूट्स ही बच्चे को दें, क्योंकि वो बच्चे के लिए हेल्दी भी होते हैं। बच्चा अगर उसको खाने के बाद अपने आँख में या कहीं पे हाथ भी लगाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड इसके अलावा उन सारी चीज़ों के साथ वो कंफर्टेबल हो रहा है। नाउ बात कर लेते हैं एक ऐसे फूड आइटम की जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता है पेरेंट्स में, which is Cerelac. तो Cerelac is not bad for kids, but Cerelac obviously एक पैकेज फूड है, उसमें कुछ ना कुछ प्रिजर्वेटिव ज़रूर होते हैं जो कि उसको काफ़ी लंबे टाइम तक ख़राब होने से बचाते हैं। तो बेटर है कि आप सेरेलैक को सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी या ट्रैवल टाइम के लिए ही रखिए। आप बच्चे को अगर फ्रीक्वेंटली सेरेलैक खिलाएंगे तो बच्चा आगे चल के सेरेलैक खाने की ही डिमांड करेगा, वो आपका जो होममेड खाना है वो उसको पसंद ही नहीं आएगा। और इसके अलावा सेरेलैक भी मीठा होता है तो बच्चे की जो स्वीट क्रेविंग्स है वो बढ़ती जाएंगी। तो बेटर है कि आप सेरेलैक को सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी सिचुएशन के लिए ही रखें। नाउ बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर की जिसको आपको ध्यान रखना है। तो जब भी बच्चे की सॉलिड की जर्नी स्टार्ट होती है तो सबसे जो आपको मेजर चेंज देखने को मिलता है वो मिलता है बच्चे के पॉटी के पैटर्न में। अब वो चेंज मल्टीपल तरीके का हो सकता है, बच्चे की पॉटी का जो टेक्सचर है वो चेंज हो सकता है। अब आप बच्चे को वेजिटेबल्स खिला रहे हैं तो कलरफुल बच्चा पॉटी कर सकता है, बच्चे की पॉटी की फ्रिक्वेंसी चेंज हो सकती है, मतलब कुछ भी होता है तो which is very normal. But आप अगर कुछ भी चेंज करते हैं तो आप उन चेंजेस को नोट कीजिए और जो भी आपका डॉक्टर के पास नेक्स्ट विजिट हो तो बच्चे के डॉक्टर से वो सारी चीज़ें ज़रूर डिस्कस कीजिए, क्योंकि सॉलिड स्टार्ट करने के बाद एक बहुत जो कॉमन प्रॉब्लम होती है कॉन्स्टिपेशन, वो भी बच्चों में हो सकती है और वो बहुत कॉमन होती है। और तो इस इसलिए आपको बच्चे के पॉटी में कोई भी अगर चेंज हो रहा है तो वो आपको नोट ज़रूर करना है और अपने डॉक्टर से डिस्कस करना है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट जो है वो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, वो ये होता है कि जब भी आप खाने की प्रिपरेशन करें, अब वो आप वेजिटेबल्स को धो रहे हैं, वेजिटेबल्स को कट कर रहे हैं या डिसाइड कर रहे हैं कि आज क्या बनाना है या फ्रिज में वेजिटेबल्स सेट कर रहे हैं, कुछ भी आप ऐसी चीज़ कर रहे हैं जो आपके खाने की प्रिपरेशन से रिलेटेड है तो उसमें बच्चे को ज़रूर इन्वॉल्व कीजिए। उससे क्या होता है, बच्चे जब उन सब चीज़ों को रॉ फॉर्म में देखते हैं तो वो बिल्कुल डिफरेंट दिखती हैं, बट जब वो उनको खाते हैं तो वो बिल्कुल डिफरेंट दिखती हैं। तो बच्चे में एक उनके लिए काइंड ऑफ इंटरेस्ट पैदा होता है ये सब चीज़ें में इन्वॉल्व होने से। एंड इसके अलावा क्योंकि वो उस पूरे प्रोसेस का पार्ट रहे हैं तो उनमें बड़ी क्यूरियोसिटी होती है कि ओके ये हमने मिल के बनाया है तो हम इसको ज़रूर टेस्ट करेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसके अलावा अगर आपके पास पॉसिबिलिटी है तो आप बच्चे को सब्जी लेने भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं, बच्चे को इन्वॉल्व कर सकते हैं। बच्चा अगर दो साल से बड़ा है तो उन सब प्रोसेस में भी, तो जितना ज़्यादा आप बच्चे को अपने साथ इन्वॉल्व करेंगे फूड रिलेटेड आइटम को चूज़ करने में, बनाने में, प्रिपरेशन में, उतना ही बच्चे को ज़्यादा इंटरेस्ट आता है। इसके अलावा आपको एक और काम करना है, बच्चे के फर्स्ट बर्थडे के बाद आपको जो बच्चे का मिल्क का इंटेक है वो स्लोली स्लोली थोड़ा सा कम कर देना है, क्योंकि बच्चा फर्स्ट बर्थडे के बाद मेजरली जो उसकी रिक्वायरमेंट होती है बॉडी की वो फूड से उसको मिलनी चाहिए ना रादर देन दूध से, क्योंकि दूध में वो सारे न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं जो बच्चे की ग्रोथ के लिए रिक्वायर होते हैं। अब कितना दूध कम करना है वो आप स्लोली स्लोली अपने बच्चे के हिसाब से जज कर सकते हैं। जैसे एक साल के बाद बच्चा आपका लाइक दो से तीन महीने के अंदर थ्री मील्स प्लस आपके जो टू स्नैक्स होते हैं इन सब पे आ जाना चाहिए। इसके अलावा उसे जिस भी टाइम भूख लगती है उस टाइम पे आप उसको दूध दे सकते हैं। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट है तो आप अपने डॉक्टर से भी बात कर सकते हैं कि आप कितना दूध देना चाहिए, कौन सा दूध देना चाहिए, कैसे देना चाहिए। हमने एक साल के बाद Darsh को अप्रॉक्सीमेटली थर्टीन मंथ के बाद हमने उसको काउ मिल्क स्टार्ट किया था। थर्टीन मंथ तक वो अपने फॉर्मूला पे ही था, तो हमने उसको स्लोली स्लोली शिफ्ट किया था। तो ये अपने डॉक्टर से भी आप बात कर सकते हैं कि आप बच्चे को कितना दूध आपको देना चाहिए और कितना आपको उसको मील देना चाहिए। हमारे डॉक्टर ने बोला था कि एक साल के बाद बच्चे को मिनिमम 500 ml दूध लेना ही चाहिए। नाउ बात कर लेते हैं कुछ डोंट्स की, जो कि जो चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। तो उसमें सबसे पहला आता है कि आपको बच्चे को फोर्स फीड नहीं करना है, ज़बरदस्ती कुछ भी नहीं खिलाना है। बच्चे का अगर मन नहीं है और भले से उसने दो स्पून भी अगर खाया है तो भी आपको बच्चे को ज़बरदस्ती नहीं खिलाना है। आप थोड़ी देर बाद ट्राई कीजिए, हो सकता है बच्चे को भूख ना हो, बच्चे को वो खाना पसंद ना आ रहा है, बच्चे का मूड ना हो, बट आप ज़बरदस्ती उस चीज़ को नहीं खिलाइए। ना अब जब बच्चा नहीं खाता है तो पेरेंट्स ट्राई करते हैं कि वो कैसे भी करके खा ले, तो उसके लिए आपको बच्चे को भागते हुए भी नहीं खाना खिलाना है कि बच्चा खेल रहा है, भाग रहा है, उसका कोई खाने में इंटरेस्ट ही नहीं है और आप उसको ज़बरदस्ती खिलाने लग रहे हैं भागते हुए, विच इज़ वेरी डेंजरस, क्योंकि बच्चा जब भागते भागते खाना खाता है तो उससे उसको चोकिंग होने का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो आपको बच्चे को भागते हुए खाना नहीं खिलाना है। नाउ एंगेज करने के लिए ही अब लगता है कि चलो ठीक है कैसे भी करके बच्चा बैठ जाए, तो हम बच्चे को क्या करते हैं, स्क्रीन दे देते हैं, जो कि उससे भी ख़राब चीज़ है। अब जब बच्चे को स्क्रीन देते हैं तो बच्चे का जो सारा फोकस, पूरा जो कंसंट्रेशन होता है वो उस स्क्रीन पे होता है रादर देन खाने के, जो कि आपके पूरे खाने के पर्पस को ही डिफीट कर रहा है। ना तो बच्चे को उस खाने का टेस्ट समझ में आ रहा है, ना टेक्सचर समझ में आ रहा है, ना वो उस खाने की तरफ देख रहा है, ना वो उसको एंजॉय कर रहा है, और ना ही उसको ये पता लगेगा कि कब उसका पेट भरा है कब नहीं भरा है, और इस वजह से बच्चा ओवर ईटिंग भी कर सकता है। तो अब आप पूछेंगे कि इस केस में क्या करना चाहिए, तो देखो बच्चे को हमेशा अगर खाने के लिए आपको एंगेज करना है तो आप किसी एक्टिविटी में, टॉयज़ में, जो खाना आप उसे खिला रहे हैं उस खाने के साथ प्ले करने में, या बच्चा अपने हाथ से खाना उठा के खाए, उन सब चीज़ों में एंगेज करिए रादर देन स्क्रीन दिखाने के या उसको इधर उधर दौड़ाने के। इसके अलावा आपको बच्चे के खाने में एक साल से पहले हनी भी ऐड नहीं करना है।
आइडियली आपको हनी और शुगर दोनों ही ऐड नहीं करनी चाहिए। शुगर से हालांकि कोई बहुत बड़ा मेजर नुकसान नहीं होता है, बट शुगर तो आप कभी भी ना खिलाएं तो ही बेटर रहता है, बट हनी से बच्चे को नुकसान हो सकता है। तो इसलिए आप बच्चे के खाने में अगर एक साल से पहले आपको कोई भी स्वीटनेस अगर ऐड करनी है तो आप प्रेफर कीजिए कि वो नेचुरल स्वीटनेस हो, जो कि आप फ्रूट्स के थ्रू या जैगरी आप थोड़ा बहुत बच्चे के खाने में ऐड कर सकते हैं, या फिर डेट्स या खजूर जो होते हैं उसके थ्रू ही ऐड करें रादर देन हनी और शुगर के। सो दैट्स इट, यही थे कुछ पॉइंट्स जिन्होंने मुझे काफ़ी हेल्प किया है और आज की डेट में Darsh को सब्जी, फ्रूट्स, खाना, घर का खाना बेसिकली काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। ऐसा नहीं है कि वो उसको जंक फूड पसंद नहीं आता, उसको वो भी पसंद आता है, बट घर के खाने से भी उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो अच्छे से तीनों टाइम का अपना खाना ठीक से खा लेता है और इनफैक्ट जो भी मैं उसको खिलाती हूँ वो खा लेता है और जितना कलरफुल खाना होता है वो उतना शौक से खाता है। तो आई होप कि सारे पॉइंटर्स आपके बच्चे की जो सॉलिड की journey है उसमें काफ़ी हेल्पफुल हों आपके लिए, जैसे कि मेरे लिए हैं। एंड अगर ऐसा होता है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए कि इसमें से कौन सा पॉइंट है जो आपके लिए सबसे ज़्यादा हेल्पफुल रहा है। एंड इसके अलावा इस वीडियो को शेयर कीजिए इसे सारे पेरेंट्स के साथ जो अपने बच्चे की सॉलिड की journey या तो स्टार्ट कर रहे हैं या अभी अभी स्टार्ट की है या बच्चों के साथ वो स्ट्रगल कर रहे हैं उनको खाना खिलाने में। एंड अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट खाने की आइडियाज़ चाहिए तो वो हमारे इंस्टाग्राम स्टोरीज़ पे हम रेगुलरली पोस्ट करते रहते हैं, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं कि हम किस तरीके से एक ही आइटम के मल्टीपल वेरिएंट Darsh को खिलाते हैं। और अगर आपको उसमें से किसी पर्टिकुलर आइटम की डिश चाहिए तो वो भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे कमेंट करके बता सकते हैं। And that's it for today's video and thank you for watching it.